अगर आप अपने पैरों की केयर काफ़ी दिन से नहीं की है तो फ्रेंड्स इस टिप्स को फॉलो कीजिएगा, आपके पैर चमकने लगेंगे फ्रेंड्स एक ही बार के यूज करने पर। अगर आपके पैरों में मैल जम गई है और बहुत ही दिन से आपने केयर नहीं किया है तो फ्रेंड्स इसे यूज कीजिएगा, जो कि मैं आप लोग के साथ आज शेयर की हूँ। बहुत ही इफ़ेक्टिव है, एक ही बार के यूज करने पर आपको तुरंत रिजल्ट दिखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिएगा। हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपके अपने YouTube channel natural home beauty में। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को यूज करके आप अपने पैरों को क्लीन कर सकते हैं, अपने पैरों के जमी हुई मैल को क्लीन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये पेडिक्योर नहीं है, बल्कि ये ऐसी रेमेडी है जो कि आप एक ही स्टेप में एक ही बार यूज करोगे तो आपको काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा फ्रेंड्स। और इस वीडियो को फ्रेंड्स प्लीज़ जो है आप ध्यान से देखिएगा, तभी समझ में आएगा। और फुल वीडियो को वॉच कीजिएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। और फर्स्ट बार अगर आप मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स चलिए हम स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताते हैं। तो फ्रेंड्स ये लिया है हमने टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट आप यूज कर सकते हो। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई एक ही का यूज करना है, जो भी आप अपने घर में यूज करते हैं टूथपेस्ट, उस टूथपेस्ट को आप यूज कीजिएगा। अपने पैरों पर एक जो है पुराने ब्रश से आपको अप्लाई कर लेना है ये। और उसके बाद हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं बेकिंग सोडा। तो फ्रेंड्स ये जो है सोडा है जो कि हम खाने में यूज करते हैं। और उसके बाद ये लेमन का रस हम उसी के ऊपर डाल देंगे। तो पहले हमने अप्लाई किया है पेस्ट और उसके बाद जो है बेकिंग सोडा, सोडे के ऊपर हमने लेमन का यूज किया है और लेमन से चारों तरफ उसे अच्छे से फैला देंगे। और इस तरह हम अपने दोनों पैरों में इस प्रोसेस को कर लेंगे और कम से कम आपको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ड्राई करने के लिए। तो फ्रेंड्स काफ़ी दिनों से मैंने अपने पैरों की केयर नहीं की थी और आप देख सकते हो कितना डन हो गया है। और अक्सर देखा गया है कि जो चेहरे की स्किन की अपेक्षा पैरों की स्किन काफ़ी डन और बेजान होती है। इसका एक ही रीज़न है फ्रेंड्स कि हम लोग उतनी केयर नहीं करते हैं जितना कि बाकी हिस्से की स्किन की केयर करते हैं, जैसे कि चेहरे के और हैंड वगैरह हम जितना केयर करते हैं उतना पैर की केयर नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ की स्किन काफ़ी डन हो जाती है। लेकिन कभी ना कभी तो केयर करनी ही चाहिए फ्रेंड्स। अगर आप डेली नहीं करते हैं तो आप दो महीने में कीजिए, एक महीने में कीजिए, आपके पास जब भी टाइम हो आप टाइम निकाल के आप इस जो है रेमेडी को शेयर कर।
यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। तो इस तरह आपको उसी पुराने ब्रश से जब आपका ड्राई हो जाए फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा मतलब गीला ही रहे, उसके बाद आपको ब्रश से इसे अच्छे से आपको आपको इस तरह स्क्रब जैसा करना होगा ताकि आपके जो मैल हो वो फिर फूल जाए जाएगी, तो उससे जो है बहुत ही आसानी हो जाएगा निकलने में। तो इस तरह आपको स्क्रब करना है, अच्छे से अप्लाई कर लेना। और इससे फ्रेंड्स जानते हैं कि ये जो मैंने मीने पहने हैं, आप लोग क्या बोलते हो उसे, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा क्लीन हो गए थे, बिल्कुल नए जैसे लग रहे थे। आप लोग देखिएगा अभी ए, बाद में जब मैं इसे वॉश कर लूँगी तो देखिएगा उसमें कितनी चमक आ गई है। अगर आप इसे अपने पायल पे अप्लाई करते हैं तो पायल भी काफ़ी अच्छे से चमक जाएगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि कितनी चमक आ गई है मीने में। स्किन तो चमकेगी, साथ ही अगर आप लेडीज़ हैं तो आपके मीने भी चमक जाएंगे। और फ्रेंड्स इस रेमेडी को ऐसा नहीं है कि केवल लेडीज़ ही के लिए है, आप जेंट्स भी कर सकते हैं बिल्कुल। तो फ्रेंड्स ये है, मैंने अच्छे से वॉश कर लिया, इसे पानी से क्लीन कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बहुत ही हद तक क्लीन हो गया है। उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र क्रीम लगा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये रही वीडियो आज की, I hope आप लोग को पसंद आया होगा और आप लोग भी यूज कीजिएगा। अगर आप लोग के पैर भी काफ़ी डन हो गए हैं, स्किन बिल्कुल बेजान सी लग रही है, मैल जैसे जम गए हैं और ठंडियों में स्किन अक्सर बेजान ही हो जाती है पैरों की। तो फ्रेंड्स इस आप अपनी स्किन की केयर करने के लिए, अपने पैरों की केयर करने के लिए इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको वीडियो बताइएगा ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई beauty tips के साथ। बाय।